आगामी लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस को लेकर BJP की तैयारियां तेज हो गई है। BJP अपनी ओर से सभी सीटों पर जीत सुनिश्चित करने की हर मुमकिन कोशिश कर रही है। BJP की तैयारियों के कारण कांग्रेस की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। BJP ने अपनी पहली उम्मीदवारों की लिस्ट में एक सौ पंचानवे लोकसभा प्रत्याशियों के नामों का ऐलान किया था। इसमें पार्टी के मध्य प्रदेश की चौबीस सीटों पर भी नामों का ऐलान किया है, जिसे लेकर पहले ही कांग्रेस में उथल पुथल मची हुई है। अब कांग्रेस को यहां एक और बड़ा झटका लगा है। Chhindwara नगर पालिका निगम में कांग्रेस के साथ पार्षदों ने पाला बदलकर कांग्रेस का हाथ छोड़ BJP का दामन थाम लिया है। आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला। मैं हूं सपना और आप देख रहे हैं Pradesh Tak. पिछले लोकसभा चुनाव में BJP प्रदेश में उनतीस सीटों में से सिर्फ एक Chhindwara सीट पर हारी थी, जिसके बाद इस लोकसभा चुनाव में लगातार BJP की नजर Chhindwara सीट पर बनी हुई है और पार्टी की ओर से लगातार कांग्रेस की झोली से Chhindwara सीट छीनने की कोशिश की जा रही है। लेकिन पार्टी के लिए पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के दिग्गज नेता kamalnath को उनके गढ़ Chhindwara में हराना एक बड़ी चुनौती बन गई है। इसी बीच BJP ने Chhindwara में कांग्रेस के Chhindwara सीट पर बड़ी सेंध लगाई हुई है। बता दें कि मंगलवार को नगर निगम Chhindwara के सात पार्षदों ने भोपाल जाकर BJP के दिग्गज नेता कैलाश विजयवर्गीय के समक्ष BJP ज्वाइन कर ली है। बता दें कि Chhindwara नगर निगम में कुल अड़तालीस वार्ड हैं। पिछले चुनाव में कांग्रेस के सत्ताईस, भाजपा के बीस, जबकि एक निर्दलीय उम्मीदवार को जीत मिली थी। निर्दलीय चुने गए पार्षद ने बाद में कांग्रेस ज्वाइन कर ली थी। अब सात पार्षदों के पाला बदलने के बाद BJP समर्थक पार्षदों की संख्या सत्ताईस हो गई है। वहीं कांग्रेस पार्षदों की संख्या घटकर इक्कीस रह गई है, जिसके बाद नगरपालिका अध्यक्ष की कुर्सी भी खतरे में पड़ गई है। कांग्रेस यहां अल्पमत पर आ गई है। भाजपा में शामिल हुए पार्षदों का कहना है कि कांग्रेस नगर निगम में विकास का कार्य नहीं कर पा रही थी, जिसके कारण उन्हें मजबूरन BJP को ज्वाइन करना पड़ा। आप ऐसे ही देश और दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ Pradesh Tak पर।